हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए Arbi ki sukhi sabji और cholai ke saag की रेसिपी लेकर आई हूँ। इस रेसिपी को आप लंच के टाइम बना सकते हैं या फिर डिनर के टाइम बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये बनकर तैयार होती है और बनाना बहुत ही आसान है। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने ये अरबी ले लिया है। अरबी को हमने पानी से धो लिया है और अब अरबी को हम कुकर में डाल देंगे। फिर हम इसमें पानी डालेंगे। पानी आपको उतना ही डालना है जितना कि जो अरबी है ना वो पानी में अच्छी तरीके से डूब जाए। फिर हमें कुकर के ढक्कन को लगा देंगे और इसमें हमें एक सीटी लगा देना है। एक सीटी में जो अरबी है वो पककर तैयार हो जाएगी। और ये देखिए हमने ये cholai ke saag ले लिया है। इसके जो बड़े डंठल होते हैं वो उसको हमने तोड़कर हटा दिया है और जो पतले वाले डंठल है ना उसको हमने रख लिया है और इसको पानी से हम धो लेंगे और फिर इसको हमें बारीक बारीक काट लेना है। आप लोग cholai ke saag किस तरीके से बनाते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो देखिए हमने तो साग को बारीक बारीक काट लिया है और अब हम देख लेते हैं अरबी को। तो ये देखिए अरबी को हमने उबाल लिया है और ये ठंडा भी हो गया है। तो अब इसके छिलके को हम छील लेंगे। ये बहुत आसानी से छिलके छिल जाते हैं और आपको ये अरबी हाथ में लगेंगे भी नहीं। अगर आप कच्चे अरबी के छिलके को छीलते हैं ना तो ये हाथों में बहुत ईचिंग होती है, पर अगर आप उबाल कर छीलेंगे ना तो बिल्कुल भी हाथों में ईचिंग नहीं होगी। तो अगर आपको कभी भी अरबी की सब्ज़ी बनाने का मन हो तब इसको उबाल कर ही छीलिएगा, आपके हाथों में बिल्कुल भी ईचिंग नहीं होगी। तो इसी तरीके से सभी अरबी को हम छील कर रख लेंगे। और अब हम अरबी को गोल गोल काट लेंगे। इसको ना तो ज़्यादा पतला काटना है और ना ही ज़्यादा मोटा हमें काटना है। हमें इतना ही काटना है कि जब भी इसकी सब्ज़ी बनाए ना तो अच्छे से ये टूटे नहीं और इसका पूरा गोल गोल शेप बना रहे। तो इसी तरीके से हमें इस अरबी को काट कर तैयार कर लेना है। अब हम कढ़ाई में तेल डालेंगे और तेल जैसे ही गर्म हो जाए तब इसमें हम जीरा डाल देंगे और जीरा डालने के बाद जीरा को हम थोड़ा सा चटकने देंगे और जीरा जैसे ही चटक जाए ना तब इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज और, और प्याज को हमें गोल्डन होने तक भून लेंगे और जैसे ही प्याज अच्छे से भून जाए, इसका कलर चेंज हो जाए, तब इसमें हम डाल देंगे ये कटा हुआ अरबी। और अरबी डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से हमें प्याज में अच्छे से अरबी को मिक्स कर देना है। तो ये देखिए अच्छी तरीके से ये मिक्स हो चुका है। तो बस अब इसमें हम डालेंगे मसाले। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा ही डालेंगे इसमें हम धनिया पाउडर।
और अब हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा पाउडर और स्वाद अनुसार इसमें हम नमक डाल देंगे और सभी मसाले को अच्छी तरीके से हम मिक्स करके अच्छे से भून लेंगे। हम इसको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अरबी तो पहले से पके हुए, बस हमें मसाले को ही भूनना है। तो देखिए एक से दो मिनट हम मसाले को भून लेंगे और अब हम लास्ट में डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला और साथ में डालेंगे ये थोड़ा सा आमचूर का पाउडर। इससे Arbi ki sabji बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है, बिल्कुल चटपटी सब्ज़ी बनकर तैयार होगी। तो ये देखिए अरबी की सूखी और चटपटी सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। तो अब गैस को हम बंद कर देंगे। तो चलिए अब हम cholai ke saag बना लेते हैं। तो मैं ये साग बहुत ही सिंपल तरीके से बनाती हूँ, ज़्यादा इसमें सामान नहीं रखती हूँ, बस प्याज और मिर्ची और नमक की डालकर बनाती हूँ। तो तेल डाला पहले मैंने कढ़ाई में, तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें हम लंबे कटे हुए प्याज डाल देंगे और प्याज के जितने भी लच्छे हैं ना सभी को हम अलग कर लेंगे। और जब ये पूरा अलग हो जाए तब इसमें हम मिर्ची डाल देंगे और इसको अच्छे से हमें भून लेना है। और जैसे ही प्याज और मिर्ची भून जाए तब इसमें हम cholai ke saag डाल देंगे और साग डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे और इसको मैं ढक कर मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। तो ये देखिए पाँच मिनट हो गया है और आप देख सकते हैं ये जो साग है वो पहले से थोड़ा सा गल गया है और उसकी और अब हम साग में स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, उसको अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। और अब हम बिल्कुल थोड़ा सा इसमें हम पानी डाल देंगे क्योंकि जो ये साग है ना वो ताज़ा नहीं है, इसलिए साग ने पानी नहीं छोड़ा है। अगर आप ताज़ा साग बनाएँगे ना तो तो साग पानी छोड़ता है, तो आपको अलग से पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उसी पानी में साग पक जाता है। फिर इसको अच्छे से मिक्स करके हम इसको ढक कर मीडियम फ्लेम पर पाँच से दस मिनट और पकाएँगे। तो आप देख सकते हैं जो साग है वो अच्छे से गल चुका है और अच्छे से ये पक चुका है। इसके डंठल को भी हम हाथों से ना ऐसे तोड़ के देखेंगे तो बहुत आसानी से ये टूट जाएगा। तो, तो देखिए साग बनकर तैयार हो गया है और अब मैं इसके साथ खाने के लिए चावल के आटे का मसाला पराठा बना रही हूँ। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर एक कप चावल का आटा ले लेंगे और इसमें हम डालेंगे मसाले। तो सबसे पहले डालेंगे हल्दी का पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा धनिया का पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे इसमें हम जीरा पाउडर और स्वाद अनुसार इसमें हम नमक डाल देंगे और थोड़ा सा इसमें हम डाल देंगे गरम मसाला और अब थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है तो इसको हम डाल देंगे और सभी चीज़ को अच्छी तरीके से हम मिक्स कर देंगे। और अब हम इस आटा को गूँथने के लिए गुनगुना पानी का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि इससे बहुत अच्छी बाइंडिंग आ जाएगी। और जब भी आप चावल के आटे की रोटी या पराठे बनाएं तो आप हमेशा गुनगुना पानी का ही इस्तेमाल करें। अगर आप ठंडे पानी का इस्तेमाल करेंगे तो हमारा जो आटा वो अच्छे से गूँथेगा नहीं। तो अब हम देखिए थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे और अब हम लोई लेंगे और इसको मैं हल्के हाथों से बेलेंगे, ज़्यादा जोर नहीं हमें लगाना वरना ये बीच में फट सकते हैं। तो हमें आराम आराम से बेलन को चलाना है। तो ये देखिए हमने पराठा को बेल लिया है।
अब जैसे ही तवा हल्का सा गर्म हो जाए ना, तब इस पर हम थोड़ा सा हम तेल लगाएंगे ताकि जो हमारा पराठा है वो क्रिस्पी सा बने। और फिर इसके ऊपर हम डाल लेंगे पराठे और इसको हमें मीडियम फ्लेम पर दोनों तरफ से अच्छी तरीके से तेल लगाकर सेक लेना है। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी हमारा ये चावल के आटे का मसाला पराठा बनकर तैयार हो गया है। तो आपको मेरा आज का वीडियो कैसा लगा हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना भी मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।